नमस्कार। क्लास नाइन के मैथ्स के अंतर्गत नंबर सिस्टम चैप्टर का यह पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन में हमने जो पढ़ा था उसको रिवाइज करते हुए, उसको रिकैप करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। सबसे पहला है प्राकृत संख्या। नंबर सिस्टम के अंतर्गत जो संख्या समूह है उसमें सबसे पहला है प्राकृत संख्याएँ। इन्हें हम गिनती की संख्याएँ भी कहते हैं। और ये संख्याएँ हैं गिनती की संख्याएँ एक, दो, तीन, और ये डॉट डॉट का अर्थ है कि ये अनंत तक है, इनका कोई अंत नहीं है। और यहाँ हम देख रहे हैं कि सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक है। दूसरी जो आ, संख्या समूह है वो है पूर्ण संख्याओं का समूह। ये प्राकृत संख्याओं के समूह में जब हम शून्य को शामिल कर लेते हैं तो ये पूर्ण संख्या का समूह बन जाता है। तो ये संख्याएँ होती हैं शून्य, एक, दो, तीन, डॉट डॉट डॉट, अर्थात ये भी अनंत तक जाती है। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या हो गई शून्य। इसके बाद जो संख्या समूह है वो है पूर्णांक। तो पूर्ण संख्याओं के समूह में जब हम ऋणात्मक संख्याएँ जोड़ देते हैं या शामिल कर देते हैं तो ये पूर्णांक का समूह बन जाता है। डॉट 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 तीन डॉट हमने शुरू में दिया है। इसका अर्थ है कि ये कहाँ से शुरू है, ये भी शुरुआत जो है वो कोई बिंदु मालूम नहीं है। Minus three, minus two, minus one, ये ऋणात्मक संख्याएँ हमने इसमें ऐड कर दिया है, ऐड यानी शामिल कर दिया है। और इसके बाद ये शून्य, एक, दो, तीन। शून्य से बाईं ओर जो संख्याएँ हैं, शून्य से जो ये बाईं ओर संख्याएँ हैं, इसे हम ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं, और जो दाहिनी ओर है शून्य से, इसे हम धनात्मक पूर्णांक कहते हैं। और शून्य न तो धनात्मक पूर्णांक है और न ऋणात्मक पूर्णांक है। ये एक विशेष संख्या है। अब इसके बाद जो संख्या समूह आता है परिमेय संख्याओं का समूह। इसमें पूर्णांक के अतिरिक्त ये तीन बटे चार माइनस दो बटे पांच इस तरह की संख्याएं भी शामिल हैं। अर्थात ऐसी संख्याएं जिन्हें p by Q के रूप में लिखा जा सकता है, जहां p और q पूर्णांक है और q शून्य नहीं होना चाहिए। यह हम लोग पार्ट वन में वीडियो में विस्तार से देख चुके हैं। अब इसके बाद एक और संख्या समूह, ऐसी संख्याएं जिन्हें p by Q के रूप में लिखा नहीं जा सकता हो, जहां p और q पूर्णांक है एवं q is not equal to zero. हमने यहां देखा कि ये जो संख्या समूह है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, है ना, ये सभी संख्याएं p by Q के रूप में लिखी जा सकती है। इसके अलावे ऐसी संख्याएं जिन्हें p by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, उन्हें हम कहते हैं अपरिमेय संख्याएं। और इसका उदाहरण है ये root two, root three, root fifteen, pi, zero दशमलव one zero one one zero one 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 zero one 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 zero, इस तरह की संख्याएं। इन संख्याओं की क्या विशेषता है? इन्हें हम p by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं। तो इस तरह से क्लियर है कि ये जो प्राकृतिक संख्याएं हैं, पूर्ण संख्या है, पूर्णांक है और परिमेय संख्या है, इन सभी को हम p by Q के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन अपरिमेय संख्याओं को हम p by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं। एक बार फिर मैं दोहरा दूं कि ये जो शून्य है इसे भी हम p by Q के रूप में लिख सकते हैं। यहां पर मैं लिख के दिखा देता हूं शून्य को हम कैसे व्यक्त कर सकते हैं p by Q के रूप में। आ, ये शून्य बटा एक, शून्य बटा पांच, इस तरह से हम इसे व्यक्त कर सकते हैं। तो ये भी परिमेय संख्या है। ये जो परिमेय संख्याएं हैं और अपरिमेय संख्याएं हैं, इन दोनों संख्या समूहों को जब हम मिला देते हैं तो वे कहलाती हैं वास्तविक संख्याएं। सभी परिमेय संख्याएं एवं सभी अपरिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं हैं। इन्हें हम आ, संख्या रेखा पर दिखा सकते हैं और संख्या रेखा का हर बिंदु यूनिक होता है, एक यूनिक वास्तविक संख्या होता है। और प्रत्येक वास्तविक संख्या को हम संख्या रेखा पर दिखा सकते हैं। इनके उदाहरण है, ये कुछ उदाहरण मैं यहाँ लिख रहा हूँ, दो, माइनस तीन, चार बटा पाँच। तो ये जो पहली जो तीन उदाहरण हमने दिए ये परिमेय संख्या है, और इसके बाद रूट टू, रूट थ्री ये अपरिमेय संख्या है। अर्थात फिर से मैं एक बार दोहरा रहा हूं, जितने भी परिमेय संख्याएं हैं और जितने भी अपरिमेय संख्याएं हैं, इन दोनों समूह को सभी को अगर हम मिलाते हैं तो ये कहलाती हैं वास्तविक संख्याएं, और इन्हें हम आ, सूचित करते हैं संक्षेप में आ, आर से। ये आर से हम वास्तविक संख्याओं को सूचित करते हैं। धन्यवाद।